अच्छे टीचर्स के पास अच्छे समय पे चले गए और अच्छी चीज़ें उन्होंने समय पे सीख ली, अपने ऊपर इन्वेस्ट कर दिया, Self Development कर दिया, तो बहुत कुछ हो जाएगा। क्योंकि जब Self Development करता है तो आदमी दुनिया चला सकता है, और जब आदमी सिर्फ टेक्निकल स्किल सीखता है तो घर चला सकता है।
नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और इनर वेलनेस ट्राइब Podcast का अगला एपिसोड आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। आज हमारे बीच में बहुत ही पावरफुल और इंस्पिरेशनल पर्सनालिटी हैं, जो एक टेडेक्स स्पीकर है, यूएन स्पीकर हैं, जोश टॉक स्पीकर हैं, टेन मिलियन से ज़्यादा लोगों को प्रभावित कर सकते हैं और पचास करोड़ से ज़्यादा लोगों को प्रभावित करने का इनका मिशन है। बहुत सारे लोग इन्हें ऑलरेडी जानते हैं, इनको इंट्रोडक्शन की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी आज मैं बहुत खुश हूँ इन्हें यहाँ पे इनवाइट करके। So please welcome Bhupendra Singh Rathore, और प्यार से लोग इन्हें बी एस आर भी कहते हैं। So thank you so much BSR यहाँ पे आने के लिए।
Thank you so much YSR sir, how you doing? You know, पहला सवाल तो हमेशा यही आता है, B S R and Y S R भाई भाई तो नहीं है, और आज बिछड़े हुए भाई कुंभ के मेले में पहली बार मिल रहे हैं हम लोग, बड़ा अच्छा लग रहा है। And such a lovely introduction, और uh, आप भी जो काम कर रहे हैं बहुत बहुत ज़बरदस्त है। दोस्तों, हम सब के, हम दोनों के बीच में बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं। मेरा और इनका ससुराल उदयपुर है, मैं और ये दोनों अजमेर से हैं, मेरी और इनकी, सॉरी, uh, मेरा ननिहाल और उसी के पास इनकी वाइफ का विलेज है। ऐसे बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं, सेम तरह की भाषा हम बात करते हैं एंड बड़ा अच्छा लग रहा है, मज़ा आ रहा है। आज बहुत बहुत खुश हूँ आपके साथ जुड़ के।
Thank you so much, thank you so much. काफ़ी समय से बहुत सारे लोग चाहते थे कि हम दोनों साथ में आए।
<laughs>
I am so excited for this talk today and once again thank you for accepting the invitation.
Same here
That generally कई बार लोग बहुत सारे प्रोसेस से गुजरते हैं। आई जस्ट टेक्सटेड यू और इतना हम्बली आपने उसे एक्सेप्ट किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, ये तो अपॉर्चुनिटी है कि हम लोग कोलाबरेट कर रहे हैं और कोलाबरेशन का आपने अवसर दिया, नहीं तो आज लोगों को लगता है ट्रेनर्स मतलब कॉम्पिटिटर्स, बट मुझे लगता है कि हम लोग जब कोलाबरेट करेंगे, जब आपका भी मिशन सेम है, मेरा भी है, मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ दुनिया के सारे लोगों को इंस्पायर नहीं कर सकता, और आप कितनी भी कोशिश कर लें अकेले आप भी नहीं कर पाएंगे। तो अकेला ना एंथनी रॉबिन्स कर सकता, ना आप और ना मैं कर सकते हैं। तो I think this is a great opportunity कि वो लोग जो आपको इतने सालों से फॉलो कर रहे हैं उन तक पहुंचने का आपने मुझे मौका दिया। इनफैक्ट मेरे लिए ये बड़ी अपॉर्चुनिटी है।
Thank you so much for your kind words. So बहुत सारे लोग तो बी एस आर जी आपको जानते ही हैं, लेकिन हमारे दर्शकों के लिए अगर शॉर्ट में कैसे ये जर्नी शुरू हुई कि आप भी एक विलेज बैकग्राउंड से हैं और किस तरीके से इस लाइन के अंदर आपका शुरुआत हुआ। आई थिंक बहुत सालों से आप हैं और उस समय इस इंडस्ट्री को कोई एज अ करियर भी ज़्यादा लोग समझते भी नहीं थे, उस समय आपने शुरू किया है। So what inspired you, how it started, if you can tell our audience.
आप बिल्कुल रिलेट कर पाएंगे क्योंकि आप वहीं से हैं जहाँ से मैं हूँ। तो किशनगढ़ से मैं गवर्नमेंट कॉलेज किशनगढ़ में पढ़ता था और उस समय समझ में नहीं आता था कि करें क्या।
अंग्रेज़ी नहीं आती थी, कॉन्फिडेंस ऑल टाइम लो था, गांव से जुड़े हुए थे तो शाइनेस बहुत ज़्यादा थी, आ, हीन भावना भी थी थोड़ी बहुत कि यार अपन को तो अंग्रेज़ी भी नहीं आती, अपन अच्छे भी नहीं दिखते, ऐसी बहुत सारी चैलेंजेस थे। और गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ने के बाद करियर ऑप्शन क्या आते, कहीं अकाउंटेंट लग जाओ, क्योंकि मैंने बी कॉम किया था तो कहीं अकाउंटेंट लग जाओ या इस तरह की। बट मेरे पापा दिल्ली आते जाते रहते थे, वो किशनगढ़ डिज़ाइनर्स के साथ काम करते थे, तो उनका हमेशा से ये विचार था कि बच्चा कुछ करे, लेकिन क्या करे हमें भी नहीं पता था। तो उन्होंने कंप्यूटर कोर्स मुझे करवाया। पहले तो मैं आर्मी में जाना चाहता था, फिर कंप्यूटर कोर्स करने के लिए गया एंड एन आई टी अजमेर रोज़ आता था किशनगढ़ से <laughs> कोर्स करने के लिए शास्त्री नगर में। तो वहाँ पे मुझे थोड़ा एक्सपोजर मिला कि हाँ मैं कंप्यूटर में अच्छा हो गया, मैंने बहुत मेहनत की और कंप्यूटर में मैं मेरे इंस्टीट्यूट का आई थिंक मेरे टाइम का नंबर वन रहा। तो मुझे बड़ा एक कॉन्फिडेंस सा लगा कि मैं भी कुछ कर सकता हूँ। नहीं तो स्टडीज़ में मैं हमेशा एवरेज था सिक्सटी सिक्सटी फाइव परसेंट, कभी स्टडी अच्छी भी नहीं लगी, बस एक ही लक्ष्य होता था फर्स्ट डिवीज़न आना है। अब कंप्यूटर तो कर लिया लेकिन नौकरी नहीं मिल रही। अब नौकरी नहीं मिल रही तो क्या करें, तो बड़े मायूस हो गए थे, बहुत सारे इंटरव्यूज़ में रिजेक्शन रिजेक्शन। अब पता लगता था कि अंग्रेज़ी नहीं आएगी तब तक नौकरी नहीं मिलेगी। कंप्यूटर वालों को सिर्फ कॉल सेंटर में नौकरी मिल रही थी, अजमेर में आते थे भी कॉल सेंटर। तो मैंने कहा एक काम करते हैं अंग्रेज़ी सीखते हैं। तो किसी तरह से जैसे तैसे अंग्रेज़ी सीखी, वो भी बड़ा एक मैं भाग्यशाली रहा, बड़ी लंबी स्टोरी है, अच्छे टीचर्स मिल गए और अंग्रेज़ी सीख ली। अंग्रेज़ी सीखते सीखते फिर दिल्ली आ गए और दिल्ली में एक साल नौकरी करने के बाद मुझे नेक्स्ट स्विच करना था तो मैं पुणे आ गया। पुणे सैटरडे संडे ऐसे ही फ्री रहता था, तो 2006 के नवंबर में आया तो मैंने कहा सैटरडे संडे क्या करें, तो लगा कि कुछ कोर्स कर लेते हैं। अच्छा नाइट शिफ्ट होती थी तो दिन में भी फ्री रहते थे, तो कुछ एक्सीडेंटली अच्छे टीचर्स के टच में आ गया। तो उनमें से जैसे एक मनीष गुप्ता सर हैं पूना में, क्रिसलिस करके उनका इंस्टीट्यूट है, वो पब्लिक स्पीकिंग सिखाते थे। तो उन्होंने एक मोटिवेशनल सेमिनार अरेंज किया बॉर्न टू विन, और वो एग्जैक्ट मेरे बर्थडे के दिन था, twelfth of January nineteen sorry two thousand and seven. तो मैंने कहा यार हर बार बर्थडे पे बाहर जाते हैं, तीस पैंतीस रुपये मतलब सॉरी तीन सौ चार सौ रुपये खर्च करके आते हैं खाना पीना खाने में, वही पार्टी होती थी। मैंने कहा एक काम करते हैं, आज वो दो सौ रुपये का सेमिनार अटेंड करते हैं। So they were charging two hundred rupees, मैंने अटेंड किया दोस्तों। बस वो डिसीजन ने मेरी ज़िंदगी बदल दी।
क्या बात है,
कभी कभी एक छोटी सी चीज़ होती है ना चिंगारी, जो कि पता नहीं कुछ भी करवा देती है आपसे। तो 2007 में मैं गया, मैं बात करने लगा, मैंने पब्लिक स्पीकिंग सीखने लगा, पहली बार मेरे को करंट लगा कि हाँ यार मैं कुछ कर सकता हूँ। नहीं तो आज से पहले किसी ने मोटिवेट ही नहीं किया था, मतलब 2007 के पहले किसी ने बोला ही नहीं था कि भूपेंद्र तुझ में कुछ स्पेशल है, तू जीतने के लिए पैदा हुआ है। पहला इंसान मुझे मिला जिसने कहा तू जीतने के लिए पैदा हुआ है, और वो पहली मोटिवेशनल टॉक ने हिलाया। और फिर मैंने उनके कुछ और कोर्सेज किए जैसे पब्लिक स्पीकिंग। और बेस्ट पार्ट शायद मेरे टाइम पे ये था कि मेरी डिज़ायर नहीं थी ना तो मोटिवेशनल स्पीकर बनने की, ना ट्रेनर बनने की। मैं तो आईटी में था, इतने साल आईटी में काम किया था, तो अपने को तो यही लगता था आईटी में ही करेंगे। लेकिन वो मुझे लगता है कि मैंने इस फील्ड को नहीं पकड़ा, इस फील्ड ने मुझे पकड़ लिया। और फिर मैं <laughs> पब्लिक स्पीकिंग करता गया, कुछ अवार्ड्स मिलते गए पब्लिक स्पीकिंग में उसी इंस्टीट्यूट में। फिर करते करते लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में पता पड़ा, फिर एनएलपी के बारे में पता पड़ा, तो एनएलपी बेसिक एडवांस आप बहुत अच्छा एनएलपी में कर रहे हैं, तो एनएलपी सीखा। ऐसे करते करते फिर कॉर्पोरेट ट्रेनिंग आ गई और एक दिन मन हुआ कि यार छोड़ देते हैं, जॉब छोड़ देते हैं। तो 2010 में फिर मैंने जॉब छोड़ा एंड तब से उतार चढ़ाव उतार चढ़ाव करते करते गुड़ते पड़ते यहाँ तक आ गए।
क्या बात है जी। तो जो आपने ट्रांजिशन लिया, जैसे बहुत सारे लोग हैं आज मैं देखता हूँ कि इस लाइन में भी आना चाहते हैं, कोच बनना चाहते हैं, मोटिवेशनल स्पीकर बनना चाहते हैं, मगर अपनी नौकरियों में हैं। तो किस मोमेंट पे आपको लगा कि ये ट्रांजिशन कब करना चाहिए किसी इंसान को? जैसे आपने किया ये ट्रांजिशन, तो किस मोमेंट पे ट्रांजिशन होना चाहिए और क्या किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि बहुत ज़्यादा रिस्की भी ना हो और वो ट्रांजिशन भी स्मूथली कर सकें लोग?
मुझे लगता है कि ट्रांजिशन करने के लिए बिल्कुल सिंपल अगर सोच रही तो ही ट्रांजिशन कर पाएगा। जैसे कोई इंसान आज पचास हज़ार रुपये कमा रहा है, जिस समय मैं पैंतीस हज़ार रुपये कमा रहा था, और मेरे लिए बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट था ज़ीरो से वापस से शुरू करना, क्योंकि मिडिल क्लास फैमिली से थे, तो वो घर में बहन की शादी होने वाली थी, मेरी शादी का प्लानिंग था, फिर घर भी उस समय ही शायद बना था, तो थोड़ा बहुत कर्जा भी था, तो बड़ा मुश्किल था घर पे। तो जैसे ही बताया कि मुझे ऐसा करना है तो इट वॉज़ मतलब घर वाले थोड़े नाराज़ भी हुए, बोले बिल्कुल नहीं करना है, ऐसा गलती से भी कदम नहीं उठाना है। दोस्तों को बताया, दोस्तों ने भी कहा गलती से नहीं उठाना है। बट आई थिंक दो चीज़ें जिसने मुझे ट्रांजिशन में हेल्प किया, एक तो जब भी मुझे डर लगता मैं किसी न किसी कोच के पास चला जाता मेरे, कि सर मुझे डर लग रहा है, मुझे करना तो है लेकिन डर लग रहा है।
क्या बात है।
तो कोच क्या होता है, हर बार कोई ना कोई होप देते हैं। तो मुझे हमेशा होप देते थे कि व्हाट वर्स्ट विल हैपन, क्या हो जाएगा बुरे से बुरा। तो उन्होंने कहा पेपर पे कैलकुलेशन कर, बुरे से बुरा क्या हो जाएगा तेरे साथ। You know कभी कभी ये ट्रांजिशन आदमी इसलिए नहीं करता क्योंकि वो चाहता है कि करोड़ों में चला जाए। मेरे साथ ये मेरे कोचेज ने कहा, भाई तू दाल रोटी कमा लेगा ना, इतना तो तुझे पता है, और कुछ ना हो तो हमारे पास नौकरी कर लियो और कुछ कर लियो। हम्म, एक बार जॉब छोड़ के तो देख, दो तीन साल देख के तो देख, तेरा कितना खर्चा है। मैंने कहा दस हज़ार रुपये। बोले तीन साल में ज़्यादा से ज़्यादा चार लाख का लोन हो जाएगा, दुनिया में तो चार चार करोड़ का लोन लेके लोग बैठे हैं। मैंने कहा लोन नाम से मिडिल क्लास फैमिली में ना ऐसे लोन नाम से हो जाती है, लेकिन अपने आप को बहुत समझाया, बहुत समझाया, बहुत समझाया। मैंने कहा यार व्हाट वर्स्ट विल हैपन, दो चार लाख का लोन हो जाएगा, फिर भी नहीं हुआ वापस से नौकरी पकड़ लेंगे, आज पैंतीस हज़ार की है तो कल बीस हज़ार की नौकरी पकड़ लेंगे। बस ये सोचा, तो छोटा सोचा उस समय जब आपको ट्रांजिशन करना है ना, आप करोड़ों की मत सोचो, आप ये सोचो कि अगर आप पचास हज़ार कमा रहे हो और आप अपने पैशन के हिसाब से ज़िंदगी जीना चाहते हो, बीस भी मिलाना तो कर लो ट्रांजिशन। क्या इतना कॉन्फिडेंस है कि पचास हज़ार की नौकरी छोड़ के पूरा साल मेहनत करके ऑन एन एवरेज दो लाख चालीस हज़ार रुपये कमा लोगे?
थोड़ी अपनी ज़रूरतें कम कर दो और थोड़ा अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करो। और दूसरी चीज़, मैंने क्या किया, जॉब के साथ साथ छः महीने किया, क्योंकि मेरे माइंड ये कहता था कि जॉब से छूटने के बाद कोई मुझे खाने को नहीं दे पाएगा, मुझे ही करना है। तो दो लाख रुपए का मैंने बफर बना लिया था, वो भी मेरे पीएफ का बफर था और कोई बफर नहीं बना था। बाकी छोटा मोटा जो बफर बना था वो तो वेबसाइट बनाई, विजिटिंग कार्ड छपवाए, एक दो प्रोग्राम किए। तो जॉब के साथ साथ ट्राई कर लो थोड़ा सा, मतलब इतना ट्राई कर लो कि आइडिया लग जाए कि बीस हज़ार कमा पाओगे कि नहीं। अब आप कहो पचास हज़ार छोड़ के पहले दिन से पचास कमाऊं तो मुझे लगता है ये गलत एक्सपेक्टेशन है।
सो ट्रू।
हाँ, क्योंकि अगर कमा लोगे तो बहुत ही बढ़िया बात है, नहीं कमा पाए तो फिर आपको बहुत हर्ट होगा।
तो यहाँ पे एक शब्द आपने अभी पैशन का कहा, तो मैं आजकल बहुत सारे यूथ को देखता हूँ कि बहुत मिसडायरेक्टेड रहते हैं और बहुत सारी चीज़ें ट्राई करते हैं, उन्हें पता ही नहीं लग रहा है कि मेरा वाई क्या है, मेरा पर्पस मिशन आखिर है क्या, या पैशन मेरा क्या है। तो अगर आप दर्शकों को ये बता पाएँ कि पैशन फाइंड आउट करने का अगर कोई फ्रेमवर्क आपके पास में है कि कैसे इंसान को ये पता लगे कि यही मेरा पैशन है।
तो मेरा तो यही फॉर्मूला है योगेंद्र सर कि ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई किया जाए शुरुआत में और ओपन माइंड से कि ये है क्या, वो क्या रहा है। तो मैं मोटिवेशनल स्पीकर ऐसे ही नहीं बना, मैं को पहले मैंने डांसिंग ट्राई किया। <laughs> मुझे लगता था मॉडलिंग वगैरह अच्छी चीज़ हो सकती है, तो मैंने मॉडलिंग करने के लिए ना एक ऐसे ही इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया, वहाँ पे मैं ट्रेनर बन गया, पता नहीं क्या हुआ।
अच्छा जी,
फिर मुझे घुड़सवारी वगैरह बहुत अच्छी लगती थी, तो मुझे लगा जोकी वगैरह बने हैं। फिर मुझे बहुत अच्छा लगता था जिम वगैरह करना, तो मैंने कहा यार जिम वगैरह करके थोड़ा फिटनेस फ्रीक बने और कभी जिम के ट्रेनर बन जाएंगे। ऐसे छः सात आठ चीज़ें ट्राई करने के बाद ये लाइन आई सामने। मुझे ये भी लगता था कि मैं जर्मन लैंग्वेज वगैरह सीख लूँ और गाइड बन जाऊँ, टूरिस्ट गाइड बन जाऊँ। बस एक चीज़ से डर लगता था, गवर्नमेंट जॉब से।
क्या बात है,
<laughs> सो, इतनी सारी चीज़ें, छोटी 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 चीज़ें ट्राई की, बट मैं लकी रहा इस मामले में कि तीन चार चीज़ें ट्राई करने के बाद ही मुझे ये पैशन मिला। आ, आपको किसी को दस के बाद मिल सकता है, किसी को पाँच के बाद मिल सकता है, लेकिन मैं ये कहूँगा be willing to go in the new direction. उसमें थोड़ा पैसा खर्च होगा, थोड़ा टाइम भी लगेगा, लेकिन at the end of the day जिस दिन दो साल बाद या एक साल बाद या छः महीने बाद आपको आपका पैशन मिल जाएगा, उसके बाद पूरी ज़िंदगी छुट्टियां रहेगी, एक भी दिन काम नहीं करना पड़ेगा।
क्या बात है जी।
<laughs>
मुझे एक शेर याद आ जा रहा है आपकी इस बात पे, I think Khalil Gibran का है कि मिल जाएगी मंजिल एक दिन भटक कर ही सही, गुमराह तो वो लोग हैं जो घर से निकले ही नहीं।
How wonderful, so true.
सो, तो लर्न एंड ट्राई, क्या बढ़िया बात आपने कह दी। I think बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला आपने बता दिया है। I think that is the very natural way of finding your passion. ये जो एक टर्म आती है कि convert adversity into opportunity, what is your perspective on this, because you have done it many times.
Adversity ही हमारी सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है। ये लिटरली मैंने एक्सपीरियंस से सीखा। आ, जैसे 2017-18 की बात करूं तो मेरे पास पैसे नहीं थे, डेढ़ करोड़ का लोन हो गया था।
और उस समय इंसान क्या डिसीजन लेता है, I think that's what changes everything. तो उस समय मैंने डरने की बजाय, मैं डर तो गया था वैसे, अपने एक टीचर के पास गया और उनको बोला, मैंने कहा मुझे लगता है ना इतना कीमत तो मैं नहीं चुका पाऊंगा सक्सेस की, क्योंकि पूरा परिवार स्टेक पे आ गया था मेरे कारण। अब डेढ़ करोड़ का लोन तो मतलब वो हर महीने बढ़े जा रहा था, एंड uh, परिवार के मतलब एक लेवल पे ऐसा आ जाता कि सारी ये एसेट्स बिक जाती है, बहुत तकलीफ हो जाती मम्मी पापा को, नाम रोशन करने चले थे और रोड पे ले आते, तो डर गया था मैं काफ़ी। तो मैंने कहा यार एक काम करते हैं, अब डर तो गए हैं लेकिन गुरु के पास चलते हैं। <laughs> तो मेरे एक टीचर थे गोविंद अंकल, उनके पास गया, मैंने कहा सर मैं सोच रहा हूँ ना पचास पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख कमाते हैं, सिर्फ कॉर्पोरेट से सब छोड़ता हूँ, कॉर्पोरेट में जाता हूँ, एंजॉय। बोले वो तेरी पर्सनैलिटी नहीं है, तेरी पर्सनैलिटी है रिस्क लेने की, तूने आज तक वही किया है तो रिस्क ले। तो देखिए गुरु कितना बड़ा काम करते हैं। बस मैंने तो फिर वापस से खुल के खेलना शुरू किया, एंड खुल के खेलना शुरू किया तो पहला ही काम और बड़े गुरु ढूंढो, एंथनी रॉबिन्स ढूंढो, ये ढूंढो, दस लाख और खर्च कर दिए। मैंने कहा एक लाख पचास हज़ार का लोन तो दस लाख और सही। तो I think उस समय वो डिसीजन, पहला डिसीजन की जब खुद की बुद्धि काम नहीं कर रही है तो किसी के पास चले जाओ यार, आस्क फॉर हेल्प। ये हमें क्यों नहीं पूछना किसी को, हमारे घर में प्रॉब्लम है, 99% लोग वो घर घर में ही लड़ते झगड़ते रहेंगे, बाहर वाला आता ही हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारे घर में, सब ठीक ठाक है, सब दिखावा करेंगे, कोई किसी से पूछना नहीं चाहता। Why don't you ask? Her adversity में किसी न किसी इंसान ने रिकॉर्ड बनाया है, और कोई कोई इंसान अपने आप को तोड़ देता है, कोई रिकॉर्ड तोड़ देता है, ऐसा क्यों होता है? तो I think सबसे पहली चीज़ मुझे उसमें जो लगी गुरु के पास जाना, दूसरी चीज़ डिसीजन लेना। उस समय पे जो डिसीजन लिए दो those help me. And अब आज पीछे मुड़ के देखते हैं तो हर एक एडवर्सिटी इतनी बड़ी ब्लेसिंग लगी। जैसे पहली वाली में मेरे टीम छोड़ के गई थी, तो आज मैं जब Entrepreneurs को कोच करता हूँ तो मुझे समझ में आता है कि वो कौन सी सिचुएशन हो सकती है जिसमें उनका ही एम्प्लॉय कोई उन्हें ब्लैकमेल कर ले, उसको पहले से ही कैसे सीज करना है, ऐसी सिचुएशन आ भी जाए तो क्या करना है, कैसे लोगों को रिटेन करना है, तो ये समझ में आया। दूसरी जब एडवर्सिटी आई कि मुझे अपनी ही कंपनी छोड़ के बाहर निकलना पड़ा, तो उससे मुझे समझ में आया कि पार्टनर्स कैसे चूज़ करना है, पार्टनर्स के साथ क्या अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, कौन सी अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, हर चीज़ राइटिंग में होनी चाहिए, हर चीज़ सिस्टमेटिक होनी चाहिए। तीसरी एडवर्सिटी आया तो समझ में आया पैसा इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन पैसे से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपनी अर्निंग एबिलिटी को बढ़ाना है। I think मुझे पहले नहीं पता था कि करोड़ मैं कैसे कमाऊँ एक महीने में, लेकिन जब ये इतना बड़ा चैलेंज आया तो करोड़ कमाना मेरी कंपल्शन बन गई। और फिर मैं जब एंथनी रॉबिन्स के इवेंट को देखने गया, हालांकि मैं उसको काफ़ी टाइम से उनको फॉलो करता था, लेकिन जब मैं गया तो मैंने वहाँ लाइव अपने फेस में मतलब देखा कि तेरह हज़ार लोग स्टेडियम में थे और हर आदमी ने एवरेज कोई साढ़े तीन लाख का टिकट है, कोई दो लाख का है, कोई पचास हज़ार का है, ऐसे एवरेज अगर देखें तो एक डेढ़ लाख का एक सीट था।
और फिर उन्होंने जो अपसेल किया वहाँ एक एक करोड़ के प्रोग्राम भी वो ऐसे आराम से बात करें, एक करोड़ ही है भाई। <laughs> प्लेटिनम पार्टनरशिप एक ही करोड़ है। मैंने देखा 500 करोड़ 700 करोड़ का Business उन्होंने तीन दिनों, चार दिनों में किया। तो मैंने कहा, यार, ये 700 करोड़ कमा सकता है और ये हमारी इंडस्ट्री से है तो मैं एक डेढ़ करोड़ तो कमा सकता हूँ। और वो कॉन्फिडेंस लेके मैं जब वापस आया आई स्टार्टेड विद बैंग और उसके बाद से आज आई थिंक पाँच छः साल हो गए भगवान की कृपा से, बस ग्राफ ऐसे है एंड टच वुड ऐसे ही रहे, ऐसे ही बना रहे। जब भी एडवर्सिटी है और एडवर्सिटी में इस तरह के चैलेंजेस आ रहे हैं तो I think decision making helps right teachers help and then whatever you learn उसको पूरी बैंक के साथ कर दो, मज़ा ही मज़ा आएगा।
क्या बात है जी। सो, एक चीज़ कई बार आती है बीएसआर जी की कि Motivation कई बार ऐसा होता है कि थोड़ी देर के लिए रहता है और फिर बाद में चला जाता है, टेम्प्ररी रहता है लोगों के अंदर। तो लोग ऐसा क्या करें कि ये जो टेम्प्ररी Motivation आया, जैसे हमने कोई टॉक सुनी और एक टेम्प्ररी Motivation आया और लोगों का 24 घंटे में 48 घंटे में वो थर्मोमीटर की मरकरी की तरह वापस डाउन हो जाते हैं, तो कैसे इस Motivation को ट्रांसलेट करें कंसिस्टेंट एक्शन में?
मेरे टीचर्स ने मुझे सिखाया था कि जिस भी दिन आप कुछ चीज़ के लिए इंस्पायर्ड हो सेम नाइट आपको एक एक्शन मिनिमम लेना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आज आपने हमारा ये Podcast सुना और मैं आपको बोलता हूँ कि डिसीजन लीजिए और आपको लगता है कोई पेंडिंग डिसीजन है, उस पेंडिंग डिसीजन से रिलेटेड कोई किसी से चर्चा करो या कोई बुक पढ़ लो या उससे रिलेटेड कोई कदम उठा लो, और जैसे ही पहले वो करोगे तो दूसरी चीज़ होगी जो आपने आज सुना वो एक बार रिपीट हो जाएगा आपका, दो बार रिपीट हो गया। अब जब दो बार रिपीट हो गया तो कल सुबह जब आप उठोगे तब भी आपको याद रहेगा, उसकी एनर्जी फील होगी। तो अगले दिन सुबह फिर एक एक्शन ले लो, तीन बार रिपीट हो गया। हमारा ब्रेन सिर्फ रेपिटेशन से चीज़ों को याद रखता है। So repetition is the first thing which I say. मेरे टीचर बहुत ही ब्यूटीफुल कहते थे, repetition is the mother of all the learnings.
So true.
And दूसरी चीज, रिपीट करने के बाद क्या है, तुरंत एक्शन, सेम डे एक्शन। तो रिपीट करने का तरीका भी ये नहीं होना चाहिए कि सिर्फ डायरी खोल के देख ली, तुरंत एक्शन, क्योंकि action is the father of all the learnings. और वो बड़े ब्यूटीफुली कहते थे, keep the mother and father together, you will have a baby called success.
क्या बात है जी।
तो रेपिटेशन कीजिए एंड एक्शन लीजिए, ये सबसे पहली चीज।
<laughs>
दूसरी चीज, चाहे आपने वो तीन हज़ार सेंटेंसेस सुने, आपको बहुत अच्छे लगे, आप उस समय जब उस उन सेंटेंसेस को सुन रहे थे किसी भी मोटिवेशनल स्पीकर से, तो आपको एक एक सेंटेंस लॉजिकल लग रहा था, आप उनकी हर बात पे कह रहे थे हाँ हाँ हाँ। तो इससे पहले कि ये Motivation ख़त्म हो जाए, दोबारा सुन लीजिए। तो आप कोई वेबिनार कर रहे हो तो उसी वेबिनार में कोई इंसान आपसे एक चीज़ सुन लिया, दोबारा आप वही सेम वेबिनार करते हो, नाइन्टी परसेंट वो आदमी शायद नहीं आता है, या आते हैं तो सौ लोग आए तो बीस ही आएंगे, पच्चीस ही आएंगे, तीस ही आएंगे, क्योंकि उनको लगता है अच्छा इस टॉपिक पे बात हो रही है कि टाइम मैनेजमेंट पे, अच्छा स्टीवन कोवी की मैट्रिक्स पे, वो तो मेरे को आता है। अच्छा वो आपको आता है मतलब आपने सुना है, राइट?
राइट,
आपने इंप्लीमेंट किया नहीं किया तो वापस से सुनो, गो अगेन, सुनो अगेन।
सो ट्रू।
तो एक इसका ब्यूटीफुल एनालॉजी ये है कि जो मोहम्मद अली हैं वो पहले दिन अगर बॉक्सिंग सीखने गए तो उनको उनके कोच ने कहा पंच करो फिर ब्लॉक करो। एंड वो अपने पूरे करियर में जितने दिन वो बॉक्सिंग रिंग में उतरे उस उतने दिन उन्होंने पंच किया और ब्लॉक किया। तो ये छोटी सी चीज़ उन्होंने रिपीट की। तो मैं तो एक ही चीज़ कहता हूँ, हमारे सभी के धर्मों में जितने भी धर्मगुरुओं के पास जाते हैं ना, वो कहते हैं माला फेरो राम राम राम, कोई कहता है हरे कृष्णा हरे। वो क्यों कहते हैं? क्योंकि वो एक ही वर्ड जब हज़ारों लाखों बार रिपीट हो जाता है तो वो मंत्र वाला काम कर देता है। और कुछ कुछ लोग इस लेवल पे सिद्ध हो जाते हैं कि वो कहते हैं यार तेरे को बीमारी है, ये पानी ले, राम राम राम, और पी ले और ठीक हो जाएगा, और ये हो जाता है। तो ऐसे ही आप कोई भी चीज़ सीख रहे हो, बस ये छोटी चीज़ें, जैसे आप एनएलपी सिखाते हो तो एनएलपी में एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है मॉडलिंग, मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। किसी के भी जैसा बनना है, किसी के भी जैसी सक्सेस चाहिए, मॉडल कर लो। अब इस मॉडलिंग के बारे में एक बार सुन लिया और भूल गए, कुछ नहीं कर पाओगे। इसको पढ़ो, बार बार पढ़ो, बार बार समझो, बार बार ट्राई करो, और इसी के ऊपर एक ही टॉपिक इनफ है आपकी पूरी जिंदगी बदल देने के लिए।
क्या गलतियाँ कई बार लोग करते हैं आपके अकॉर्डिंग लॉ ऑफ अट्रैक्शन में? क्योंकि बहुत से लोग ऐसा कहते हुए नज़र आते हैं कि मेरे ज़िंदगी में तो उल्टा काम कर रहा होता है लॉ ऑफ अट्रैक्शन। सो क्या दो तीन गलतियाँ हैं जो मैं कई बार देखता हूँ लोगों के अंदर जो वो कर रहे होते हैं? What is your take on this that?
मैं क्या बताना चाहता हूँ सर कि हर आदमी जानता है कि पॉजिटिव सोचने से पॉजिटिव हो सकता है, वो पॉजिटिव सोचता है, वो ऐसे वर्कशॉप में आपके में या मेरे में या कहीं और जाके सीखता भी है और उसको लगता है सब कुछ बदल दूंगा, ये उसका कमिटमेंट रहता है। हर आदमी सिंसियर है, आई फील दैट. एनएलपी भी कहता है every person is positive and has a positive intention, तो सभी की इंटेंशन पॉजिटिव है। लेकिन जैसे ही वो टीवी देख लेते हैं और उस टीवी में देख लेते हैं मर्डर्स से लेके, कहते हैं कि एक बच्चा जब तक चौदह साल का होता है तब तक वो करीब हज़ार से ज़्यादा रेप्स देख चुका है, दो चार पाँच हज़ार से ज़्यादा मर्डर देख चुका है। जितने भी लोग लॉ ऑफ अट्रैक्शन को फॉलो करते हैं वो लोग सीक्रेट मूवी देख लेते हैं, सीक्रेट बुक पढ़ लेते हैं, लेकिन जैसे ही गर्मी थोड़ी सी ज़्यादा हुई, अरे यार आज तो सूरज बहुत तेज़ है, गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, कंप्लेन। कभी पैसे के बारे में कंप्लेन, पैसा सब लोग चाहते हैं लेकिन पैसे के बारे में कंप्लेन। एक सुबह ही मेरी आज किसी से चर्चा हो रही थी और वो भी बहुत बड़े स्पीकर हैं, तो मैं उनसे पूछ रहा था, मैंने कहा सर ये बताइए कि आप इतना पैसा चार्ज करते हो तो लोगों को तो ये लगता है ये तो अपनी दुकान चला रहे हैं योगेंद्र जी और बी एस आर जी, तो ठीक है ये इतना पैसा चार्ज कर रहे हैं, तो वो नफरत करने लग जाते हैं, तो उनको आप क्या कहोगे? राइट। तो उन्होंने कहा कि यार जब तक पैसा नहीं चार्ज करेंगे तब तक उनको सिंसियरिटी नहीं आती है, प्लस पैसा चार्ज करने से हमारे भी खर्चे हैं उनको करते हैं। तो मैंने साथ में एक चीज़ जोड़ी, मैंने ये कहा, मैंने कहा जब आप मेरे बारे में सोच रहे हो या मैं आपके बारे में सोच रहा हूँ कि यार ये तो पैसा चार्ज कर रहे हैं और पैसा चार्ज करने वाले बुरे होते हैं। अब मान लीजिए वो ही इंसान जो ये सोच रहा है पैसा चार्ज कर रहे हो और पैसा चार्ज करने वाले बुरे होते हैं, वो मार्केट में गया और वो किसी से किसी चीज़ के लिए पैसा चार्ज कर पाएगा कभी? क्योंकि उसका बिलीफ सिस्टम क्या है, पैसा चार्ज करने वाले बुरे होते हैं।
तो जितने भी लोग अमीर बनना चाहते हैं, वो अगर ऐसे इंसान से हेट करते हैं जो पैसा कमा रहा है किसी भी तरह से, तो कहीं ना कहीं वो अपने अंदर का बिलीफ है उसका कि पैसा मांगना बुरी बात है, पैसा कमाना बुरी बात है, पैसा चार्ज करना बुरी बात है। तो वो जब भी कोई चीज़ बेचने जाते हैं वो कॉन्फिडेंटली ना तो सेल कर पाते हैं, ना कॉन्फिडेंटली उसके बारे में आगे बढ़ पाते हैं। तो पैसा चाहिए, आप दिन भर तो भजो पैसा पैसा पैसा, और जैसे ही मेरे जैसा आदमी गए, भैया आपको सीखना है सेल्स कैसे करनी है, दो साल का कोर्स है, चार लाख रुपए लेता हूँ, योगेंद्र सर से सीखना है एनएलपी, योगेंद्र सर कहेंगे ट्रेनर बना दूंगा, ये सब कर दूंगा, लेकिन इतना पैसा लगेगा, दो लाख चार लाख पांच लाख जो भी वो लेते हैं। और आप कहोगे यार ये लोग तो सब है ना दुकानें खोल के बैठे हैं, ये तो सब पैसा लेते हैं। <laughs> तो आपका बिलीफ सिस्टम क्या है? पैसा लेना बुरी बात है, तो आप भी नहीं ले पाएंगे कभी।
सो ट्रू, नेगेटिव एसोसिएशन जिसे हम कहते हैं, बिल्कुल डीप नेगेटिव एसोसिएशन लोग लेकर के चलते हैं।
एब्सोल्युटली
और जो कहते हैं कि अगर न्यूटन के नियम को psychology की दुनिया में लगा दें, so if gratitude is the action, receiving will be the reaction, and if complain is the action, scarcity will be the reaction.
So true.
So many लोग they are always complaining about money, complaining about these things, and फिर चाहते भी हैं कि मिले, तो इसी वजह से एक सबकॉन्शियस रेजिस्टेंस उनमें रहता है। तो और कुछ अगर आप थोड़ा और इसमें आई थिंक Money पे जब बात चली है तो बहुत सारे लोगों के मैंने देखे हैं कि आ, एक नेगेटिव एसोसिएशन और एक नेगेटिव नैरेटिव अंदर चल रहा होता है पैसे को लेकर के। जैसा एक ही आपने ये बिलीफ दिया, कई ऐसे बिलीफ हैं कि अमीर लोग बुरे होते हैं, पैसे से खुशी नहीं खरीद सकते, पैसे से आप बर्गर तो खरीद सकते हो, भूख नहीं खरीद सकते, बिस्तर खरीद सकते हो, नींद नहीं खरीद सकते, पैसे पेड़ पे नहीं उगते। तो ऐसे बहुत सारे नेगेटिव बिलीफ वेल्थ को लेकर के इंडियन फैमिलीज़ में तो बहुत ज़्यादा एग्जिस्ट करते हैं। और मैं खुद भी बहुत सारे ऐसे बिलीफ से गुजरा हूँ इनिशियल डेज़ में, and that's why initial days में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल भी किया मैंने। पैसा मांगते समय बहुत बड़ा डिस्कम्फर्ट रहता था, ऐसा लगता था कि पैसा मांगा तो आध्यात्मिक नहीं लगूंगा, ग्रीडी लगूंगा, सामने वाला क्या सोचेगा। बड़ी मुश्किलों से इससे बाहर आया, और जब बाहर आया तो चीज़ें बहुत अबंडेंस में फ़्लो होने लगी। सो, आप भी काफ़ी Money पे टॉक्स लेते हैं, तो कुछ अगर इस पर क्लैरिटी दे सकें कि ये ये ब्लॉकेजेस कैसे आ जाते हैं और इनमें से बाहर निकलने के लिए अगर एक दो स्टेप्स आप दे सकें।
ये ब्लॉकेजेस आने के कई सारे कारण हैं। एक तो हमारे आसपास की सोसाइटी, सारे लोग पैसे को लेके परेशान हैं, सभी लोगों का ये फिर बिलीफ सिस्टम होता है पैसा चलाना जाए, पैसा चलाना जाए, पैसा चलाना जाए, पैसा खोना जाए, अरे उसने ज़्यादा ले लिया, अरे वो तो ज़्यादा खर्च करके आ गया। कोई ये नहीं कहता, मान लीजिए कोई बच्चा है ना, दस रुपये की चीज़ पंद्रह रुपये में लेके आ गया, तो कोई पिता ये नहीं कहता अरे तू बहुत अच्छा क्या है, ठीक है कोई बात नहीं बेटा, पंद्रह रुपये गए, भगवान लौटा के बहुत सारा देगा। बहुत कम पिता होते हैं जो ऐसा कहते हैं, जबकि सब बोलेंगे तू नालायक है, तू गधा है, तू पाँच रुपये एक्स्ट्रा दे के आ गया, तेरे में इतनी अक्कल नहीं है, तू अगली बार से खरीदने नहीं जाएगा। तो पैसे को लेके इतना नेगेटिविटी हमारे पास है कि पाँच रुपये एक्स्ट्रा चला गया मतलब जान चली गई। तो धीरे धीरे आदमी खर्च नहीं करता। मैं तो लोगों को मेरी वर्कशॉप में सिखाता हूँ सिखाता हूँ <laughs> मेरे पिताजी कहते थे बचपन में, या अल्लाह मेरा खर्चा बढ़ा दे। <laughs> अगर खर्चा बढ़ेगा तो कमाने की इंस्पिरेशन आएगी। अब कई लोग कहेंगे सर ये गलत बात है। आ, दोस्तों देखिए, जब मैं आ, बीस हज़ार ट्रेनिंग से कमा रहा था, तब मेरा एक लाख रुपए का खर्चा था। तो मेरे पास एक लाख कमाने की इंस्पिरेशन थी और बीस हज़ार कमाने की इंस्पिरेशन इसलिए थी क्योंकि मेरा काम बीस हज़ार में चल जाता था। और जब मेरी टीम बढ़ी और सब कुछ हुआ तो पाँच लाख का खर्चा हो गया। तो अचानक से दिमाग फिर गया कि दो तीन महीने तो मैनेज ही नहीं हुआ कि अब क्या करें। लेकिन धीरे धीरे पाँच लाख के हिसाब से सोचना शुरू किया, फिर पचास लाख के हिसाब से सोचना किया। आज जितना भी कमाते हैं उसके हिसाब से सोचते हैं। तो सबसे पहला एसोसिएशन तो पैसे का, पैसा खर्च करो। पैसा खर्च करो किसमें? एसेट्स में। आपका माइंड क्या है? सबसे बड़ी एसेट है। Self Development क्या है? एसेट है। आप अगर कोई बहुत अच्छी रेंटल प्रॉपर्टी से इनकम बनाना चाहते हो तो उस प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। आप शेयर मार्केट को सीखो पहले, फिर इन्वेस्ट करो। आप सीधा शेयर मार्केट में डाल के जाओगे, सारा पैसा बर्बाद हो जाएगा। तो पहला स्टेप दोस्तों, ओलंपिक में खेलना है तो अच्छे कोचेस के साथ आप दौड़ो, अदरवाइज तो गली में दौड़ते रहोगे जिंदगी भर। तो खर्चा करो अपनी पर्सनैलिटी पे, अपने माइंडसेट पे, अपने एटीट्यूड पे, अपनी बुक्स पे, अपने एनवायरनमेंट पे। तो खर्चा करने से पैसा आता है। दूसरी चीज़, अमीरों से प्यार करो। गरीबों से तो प्यार सभी करते हैं, अरे ये गरीब आदमी है बेचारे को हेल्प करो। मैं कहता हूँ अमीरों से भी प्यार करो, अमीरों के पास जाओ, उनसे दूर मत भागो। ये मत सोचो कि यार अमीर तो और पैसा मुझसे ही ले लेगा, मुझसे ही कमा लेगा। वो अगर आपसे एक कमाएगा ना तो पहले सोचो कि वो कैसे मांग पा रहा है पैसा, कितना कॉन्फिडेंस से मांग पा रहा है, उसे ऑब्जर्व करो, उसके अंदर इतना कॉन्फिडेंस क्यों है। मैं पहले सोचता था सर अगर मैं किसी से पैसा मांगूँगा ना वो उनसे नाराज़ हो जाएगा,
राइट, बहुत से लोगों को है।
और आज मैं देखता हूँ कि मैं जिससे जितना ज़्यादा पैसा माँगता हूँ ना और वो दे देता है ना, वो ज़िंदगी भर खुश रहता है। <laughs> वो ज़िंदगी भर मेरे से, मेरे को पैसा भी देते हैं और मुझसे प्यार भी करते हैं ज़िंदगी भर।
इसे ही शायद हैप्पी Money का कंसेप्ट कहते हैं कि आप लेकर के खुश हैं और सामने वाला पैसा दे करके खुश है, तो एक हैप्पी Money क्रिएट होती है।
एब्सोल्युटली सो ट्रू। अब आप अमीर बनना चाहते हैं, अमीर इंसान क्या करता है सर? अमीर इंसान क्लब्स में जाएगा, अमीर इंसान बहुत अच्छे लोगों के पास जाएगा, अच्छी वर्कशॉप्स लेगा, अच्छी एग्जीबिशंस अटेंड करेगा। एंड गरीब इंसान मूवी में चले जाते हैं सारे के सारे। मेरे को एक बिलियनर आप बता दीजिए किसी भी मूवी थिएटर में जाके अपना टाइम वेस्ट करते हुए, कोई भी नहीं होगा। या होंगे तो वो अपने प्राइवेट थिएटर में देखते होंगे, या साल दो साल में एक बार उनकी टीम के साथ या उनकी फैमिली को खुश करने के लिए, बट उनके पास समय नहीं है। तो हर आदमी बनना तो बिलियनर चाहता है, लेकिन फॉर्मूला गरीबी का फॉलो करता है। सो आई थिंक दोस्तों, अपने आप की जिंदगी को बदलने के लिए अमीरी का फॉर्मूला, और अमीरी का formula number one, that each and every one of you have a great relationship with money, have faith कि Money जाना ही जाना है और जाएगा उतनी बार लौट के आना ही है, बचपन से आपको पैसा मिला है, सो थैंक Money पहले तो। दूसरी चीज़, अभी अभी सर ने कहा ग्रेटिट्यूड में रहोगे तो बहुत लौट के आएगा, अबंडेंस क्रिएट होगी। दूसरी चीज़, पैसे के अपने सारे पैटर्न्स को समझें। यार पैसे, मान लीजिए आप इसके लिए दो तीन एक्सरसाइज बता दूं, किसी भी होटल में जाओ, आपका किसी ने लगेज उठाया, तुरंत सौ दो सौ निकाल के दे दो। किसी भी ड्राइवर को आप आ, मिल रहे हो, सौ दो सौ निकाल के दे दो।
पचास से शुरू कर दो, चलो दस रुपए से शुरू कर दो, बट देना शुरू करो। मेरे टीचर कहते थे देगा तू देता ही नहीं है। एक बार जब लोन बहुत हो गया था ना, वो कहता, उन्होंने सीधा कहा तू देता नहीं है ना इसलिए। मैंने कहा देता नहीं है मतलब क्या है? तो हमेशा ये सोचता, मैंने कहा है ही नहीं मेरे पास। बोले है तेरे पास, तू एक लाख कमा रहा है तो मान के चल के तू ninety nine thousand five hundred ही कमा रहा है। And that was very very nice. And तीसरी चीज़ दोस्तों, पैसे की गणित को भी समझें कि पैसा इन्वेस्टमेंट करने से आएगा, पैसा ऐसे ही नहीं आएगा। पैसा पैसे को खींचता है, ये बात सही है, लेकिन पैसा खींचने के लिए अच्छे लोग चाहिए, उनसे रिलेशन बनाइए, ट्रस्ट बनाइए, सेल्स करना सीखिए, मार्केटिंग करना सीखिए, अपनी स्किल को बढ़ाइए। लक्ष्मी तब आती है जब सरस्वती डेवलप होती है, क्योंकि सरस्वती यानी बुद्धि, सरस्वती यानी नॉलेज नहीं, बुद्धि। बुद्धि जितनी ज़्यादा ग्रो करेगी उतने ज़्यादा लोग आपसे जुड़ेंगे, और जितना बुद्धि यानी सरस्वती आएगी उतनी ही दुर्गा आएगी, और दुर्गा यानी शक्ति यानी लोग, एंड जितनी दुर्गा और सरस्वती उतनी ही लक्ष्मी आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा खींची चली आएगी। अदरवाइज ज़िंदगी भर लक्ष्मी के पीछे भागोगे और कभी नहीं आएगी।
Right, so true, so true. मतलब मेरी मम्मी भी एक बात कहती थी कि fall in love with माँ Saraswati and Lakshmi will automatically follow you.
So true. <laughs>
Beautiful. So BSR ji, एक चीज़ जो मैंने नोटिस की है, आप बहुत ज़्यादा ट्रेवल करते हैं और एक्सट्रीम वर्क, आप इंटेंस वर्क करते हैं, तो ऐसी स्थिति में कई बार एग्जॉशन या बर्नआउट अगर होता है तो how do you manage that stress, burnout और एग्जॉशन जो होता है उसको आप मैनेज करने के लिए क्या-क्या तरीके यूज़ करते हैं?
तो मुझे लगता है मुझे थोड़ा सा वरदान है कि मैं आधा घंटा लंच में मिला ना तो मैं आधे घंटे में पावर नैप ले लेता हूँ। फ्लाइट में अगर आधा घंटा मिला तो उसमें पावर नैप ले लेता हूँ। तो एक तो पावर नैप्स के थ्रू मैनेज करना बहुत अच्छा होता है। फिर दूसरा बर्नआउट मुझे लगता है कई बार फूड के कारण होता है। मतलब मुझे दिन भर घूमने फिरने से या ट्रेनिंग डिलीवर करने से नहीं होता बर्नआउट, लेकिन खाना जैसे होटल का खाते हैं तो वो सोडा वगैरह मिला देते हैं, पेट में ब्लोटिंग वगैरह, तो उस समय स्पेशली ड्यूरिंग ट्रेनिंग्स फ्रूट्स और सैलड्स या रॉ फूड पे ज़्यादा से ज़्यादा रहते हैं। आ, तीसरा meditation मैं रोज़ करता हूँ, चाहे दस मिनट करूँ चाहे पाँच मिनट करूँ, कभी-कभी टाइम नहीं मिलता तो फ्लाइट में करते हैं। आ, लेकिन दस से पंद्रह मिनट का meditation मुझे ऐसा लगता है बहुत रिलैक्सिंग भी होता है, ये भी देता है। और मुझे लगता है सबसे ज़्यादा एनर्जी तो ऑडियंस से मिल जाती है। <laughs> You know, जब आपको देखने के लिए हज़ार लोग आए हैं वेबिनार में, या आपके साथ मिलने के लिए किसी ऑडिटोरियम में हज़ार लोग हैं या पाँच सौ लोग हैं या सौ लोग हैं, तो वो लोग तो कितना पेन ले लेके, तकलीफ़ ले लेके, पैसा दे दे के आपको उतनी जगह तक आए हैं या अपना टाइम निकाल के आए हैं, और वो आपको देख रहे हैं। मतलब इस समय पे उनके लिए सेलिब्रिटी आप हो। जैसे कोई मूवी देखने जा रहा है तो अक्षय कुमार को देख रहा है तो वो अक्षय कुमार उनके लिए सेलिब्रिटी है। तो ये फीलिंग जो होती है ना, तो मुझे लगता है लोगों की एनर्जी बहुत ज़्यादा काम करती है। तो बर्नआउट वगैरह वैसे लगता नहीं है।
बट कुछ ऐसी सिचुएशंस होती है जहाँ एक्सट्रीम हो जाता है, जैसे मैं चार चार घंटे से ज़्यादा पिछले एक डेढ़ महीने में सो ही नहीं पाया हूँ। तो डेफिनेटली बहुत टफ है, होता है कभी कभी बट आई थिंक ये लाइफ इतने सालों से uh, इसकी तमन्ना थी। आज मिली है तो कंप्लेन करने का कुछ है नहीं। तो मैं तो धन्यवाद ही देता हूँ भगवान को कि यार कोई बात नहीं बर्नआउट है लेकिन लोग भगवान ने सेवा करने का मौका दिया है तो वाई नॉट
सो रिश्तों पे आप क्या टिप्स ऑडियंस को देना चाहेंगे कि एक हेक्टिक लाइफ जीते हुए भी अपने रिश्तों में वो प्यार मोहब्बत बरकरार रखने के लिए क्या लोगों को करना चाहिए?
अगर रिश्ते की बात करें सिर्फ़ परिवार वालों की तो आई थिंक पेरेंट्स हैं सबसे पहले तो मुझे लगता है वो हमारे भगवान हैं। Uh, क्योंकि जब हम कुछ नहीं थे और उस दिन अगर वो एक दिन भी हमें अकेला छोड़ देते तो हम मर जाते। तो उन्होंने बचपन से हमारा ध्यान रखा हमें पाला पोसा बढ़ा किया। चाहे उन्होंने हमें मटीरियलिस्टिकली कुछ ज़्यादा दे पाए या नहीं दे पाए I think they are the gods तो सबसे पहले तो उनके पाँव छूने रोज़ सुबह ज़रूरी है। तो मैं जब भी कहीं पे भी होता हूँ तो सबसे पहली मेरी प्रार्थना होती है कि सबसे पहले पेरेंट्स को प्रणाम और उसके बाद अपने गुरुजनों को दूसरा गुरुजनों के साथ रिश्ता, क्योंकि आज मैं जो भी हूँ मुझे ऐसा लगता है कि अगर टीचर्स अच्छे नहीं मिलते तो यहाँ तक पहुँचते ही नहीं। सो ये दो रिश्ते अगर अपन ने अच्छे बनाए तो इनका इम्पैक्ट सभी रिश्तों में दिखेगा। फिर आती है बात वाइफ की, बच्चों की तो quality time is the only option which is left. आप ये भी देखेंगे नाइन्टी परसेंट लोग कहते हैं यार टाइम नहीं देते, और जिस दिन आप घर बैठ जाओगे उस दिन वाइफ किचन के काम में लगी हुई है, बेटा खेलने गया हुआ है, तो उस दिन भी आपको टाइम नहीं मिल रहा।
राइट।
तो मुझे लगता है क्वालिटी टाइम, क्रिएटिंग मेमोरीज, तो छोटी छोटी मेमोरी, जैसे अभी लास्ट वीक मैं अजमेर था और मेरा बेटा पहले से ही उसने कहा पापा आपको मेरे साथ वाटर पार्क चलना है, मैं नहीं जानता। अब मैं इतना एग्जॉस्टेड था, मैं मतलब बहुत ट्रैवल करके आया, सुबह दो बजे घर पहुंचा, फिर चार बजे उठ के मेरा ट्रेनिंग भी था, एंड uh, उठने के बाद मैं बारह एक बजे तक थोड़ा रेस्ट किया, ट्रेनिंग ख़त्म करके दो तीन घंटे रेस्ट किया, और वो हाईएस्ट लेवल पे बॉडी टायर्ड है और उसके बाद भी वो कह रहा है वाटर पार्क चलना है, लेकिन उसके लिए वो ज़रूरी था। उस समय मैं ये नहीं कह सकता कि मुझे आराम करना है, उस समय तो वो वाटर पार्क जाना है। तो I think that quality time जो उसको चाहिए था और उसी समय उसको वो मिल गया, I think that is what created magic. और ऐसा हर बार भी नहीं कर पाते, लेकिन जितना कर पाएँ वो उतना ज़्यादा अच्छा है। एंड तो क्वालिटी टाइम मुझे ऐसा लगता है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड uh, उसके अलावा तो प्यार दो प्यार लो। <laughs> इतने सारे लोग मिलते हैं, उनको इज्जत देते हैं थोड़ा सा तो वो भी वापस इज्जत देते हैं, उनको ईगो दिखाएंगे तो वो भी ईगो दिखाएंगे। सबके पास ईगो है, एक छोटा बच्चा भी आज की डेट में समझता है कि कौन उसमें ईगो से बात कर रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि हम जो भी बने हैं सब लोगों के कारण बने हैं, सो क्यों ना ये कृतज्ञता हमेशा बनी रहे लोगों की तरफ।
सो BSR जी, गोल सेटिंग पे आप काफ़ी बात करते हैं और काफ़ी आपने बताया इतने सारे गोल्स आपने अचीव किए, तो क्या इंपॉर्टेंस है गोल सेटिंग की और क्या कोई फ्रेमवर्क है जो फास्ट अगर आप बता सकें हमारे दर्शकों को कि कैसे वो सेट कर सकते हैं?
गोल सेटिंग का सिंपल फ्रेमवर्क, पहला तो गोल होना चाहिए। 95% लोगों के पास गोल नहीं होते।
राइट।
दूसरा है गोल हमेशा अपनी कैपेसिटी से थोड़ा बड़ा होना चाहिए। जैसे लोग कहते हैं, मैं हमेशा लोगों को सिखाता हूँ कि भाई आपके पास आज कैपेसिटी है कार लेने की, जैसे कोई कोई इंसान की एक एग्जांपल के तौर पे 1 लाख की सैलरी है और वो आराम से 5 लाख रुपए डाउन पेमेंट दे सकता है और उसका 15 लाख का लोन सैंक्शन हो जाता है। अब वो आज फरवरी में बैठा हुआ है और वो कहता है मेरा गोल है दिवाली पे 20 लाख रुपए की कार लेना, तो उसके लिए ये गोल नहीं हो सकता, ये ये उसका डिसीजन होगा। There is a difference between goal and decision. ये तो डिसीजन है ना, आज आज भी उसने डिसाइड किया कि मैं 5 लाख पड़ा है दे दूं और 15 लाख का लोन अप्लाई कर दूं, कल आ जाएगी कार। वो चीज़ जो आज कर सकते हो उसको आप पोस्टपोन कर रहे हो दिवाली तक, तो वो गोल नहीं है, वो आपका डिसीजन है। अब गोल क्या होगा? गोल वो होगा कि आज मेरे पास न 5 लाख है न 15 लाख का लोन की कैपेसिटी है, और मैं कहता हूँ किसी भी हालत में, जब मैंने सर चालीस लाख चालीस हज़ार रुपये महीना कमाता था मैं 2012 में, और मैंने गोल सेट किया कि 12 जनवरी 2017 को 50 लाख की कार, 16 में बारह जनवरी मेरा बर्थडे, इसलिए मुझे बड़ा प्यार है अपने <laughs> उस डेट से, तो 16 में किताब लिखूंगा, किताब लिखने का कुछ नहीं पता, 15 में मैं अपना घर खरीदूंगा, तो मुझे लगा ये कैसे होगा, पहले मुझे भी डाउट हुआ, लेकिन मैंने कहा यार जो मैं सिखाता हूँ अगर उसमें ताकत है और मैं पूरी जान डाल दूँ तो ये होगा। तो 2012 में ये सब सेट किया। जब चालीस हज़ार कमा रहे हो, आपके पास न मर्सिडीज़ लेने का कोई पैसा है, न लोन देगा कोई चालीस हज़ार की उसमें कीमत में। मैंने इतना सा कैलकुलेट किया कि मुझे मेरी बिलीफ सिस्टम के हिसाब से कितना समय लग सकता है, तो मेरे बिलीफ सिस्टम के हिसाब से मुझे लगा पाँच साल लगेंगे मुझे। और वो पाँच साल भी इसलिए लगने थे क्योंकि चौदह में मुझे लंबी कार पहले ही चाहिए थी, मुझे स्कोडा चाहिए थी, और पंद्रह में मुझे घर चाहिए था। तो इतना जल्दी जल्दी मैं क्या कोई लॉटरी निकालूंगा, लेकिन चालीस हज़ार कमाते हुए भी मेरे अंदर ये कॉन्फिडेंस आ गया था कि हाँ अगर मैं ये एक रफ पाथ मैंने सो, थोड़ा सोचा था कि इस तरह से चला तो ये हो जाएगा। तो जब भी आप गोल सेट करें तो थोड़ा सा ये देखें कि क्या आपके पास थोड़ी पॉसिबिलिटीज़ आपको दिखाई दे रही है क्या कहीं से, और वो पॉसिबिलिटीज़ दिख रही है तो उनकी वैलिड रीज़न क्या है। आज आप नौकरी में हो, पचास हज़ार रुपये कमा रहे हो और आज आप पचास लाख की कार का कर लोगे, ना आप नौकरी छोड़ने वाले हो, ना आपका कोई Business शुरू करने का पॉसिबिलिटी है, ना आप कुछ नया ट्राई करना चाहते हो, और आप कहते हो आपके पास पचास लाख का कार आ जाएगा और आप गोल सेट कर रहे हो, तो ये गलत हो जाएगा। थोड़ी पॉसिबिलिटी दिखनी चाहिए, थोड़ा थोड़ा सा क्लू मिलना चाहिए कि हाँ यार खजाना शायद इस क्लू से यहाँ हो सकता है, शायद इस तरह से मिल सकता है। तो ट्रेजर हंट है।
सो गोल सेट करना है तो अपनी काबिलियत से बहुत ज़्यादा स्ट्रेच करने वाला गोल होना चाहिए। तो मैं हमेशा कहता हूँ गोल स्मार्टर स्क्वायर फॉर्मूला है मेरा। स्मार्टर मतलब एस यानी स्पेसिफिक तो है ही, लेकिन साथ में स्ट्रेच भी करने वाला होना चाहिए। इमेजिनेशन को स्ट्रेच करने वाला, शारीरिक शक्ति को, पैसे की शक्ति को, कंफर्ट जोन वाला गोल नहीं होना चाहिए कि आज मैं कार ले सकता हूँ और मैं छः महीने बाद ले रहा हूँ, या आज मेरे पास तीन लाख की डाउन पेमेंट है, साल भर बाद मेरे पास दो लाख और एक्स्ट्रा आ जाएगा, तो वो कोई गोल नहीं हुआ।
क्या बात है।
दूसरा स्मार्टर के साथ स्क्वायर क्यों लगाता हूँ, क्योंकि हर चीज़ में दो है, specific and stretch, measurable and meaningful. कई बार मेजरेबल मतलब मैं नाप लूँ कि भैया मैं पहुँच पाऊंगा नहीं पहुँच पाऊंगा। लोग कहते हैं मैं बहुत खुश होने चाहता हूँ, कैसे नापोगे कि आपकी खुशी किसके कंपैरिजन में नापूँ? लेकिन आप कहते हो मुझे एक करोड़ रुपए कमाना है, तो वो एक करोड़ रुपया मेजरेबल है। मीनिंगफुल क्यों कमाना है एक ही करोड़? एक करोड़ रुपया कमाऊं या पचास हजार लोगों को इंस्पायर करूं, दोनों में से कौन सा ज़्यादा मीनिंगफुल है? सिर्फ इसलिए क्योंकि कार दूसरों को दिखानी है इसलिए तो कार नहीं ले रहे हो, कार की जगह कुछ और भी ले सकते हो, तो क्या मीनिंगफुल है? So that is another thing. So stretch, meaningful, S M A, achievable and actionable, कि आप एक्शन ले सको उस पर। कई बार ऐसा होता है कि गोल तो सेट कर लेता है आदमी, लेकिन अभी वो जॉब में फंसा हुआ है, Business में फंसा हुआ है, उसके हज़ारों। आज मैं हेल्थ का गोल मेरे को पता है कि मेरे को लेना चाहिए, मेरा पेट थोड़ा कम होना चाहिए, लेकिन मैं, मैं नवंबर पंद्रह तक मेरे पास एक भी दिन का टाइम नहीं है। तो ये अभी मैं बोल दूं कि मैं पंद्रह किलो एक तीन महीने में कम कर लूँगा, मैं उतना समय नहीं दे पाऊंगा, तो ये एक्शनेबल नहीं है। रोज़ पंद्रह मिनट मैं कर सकता हूँ, रोज़ आधा घंटा मैं कर सकता हूँ, उतना नहीं कर सकता जितना मुझे करना है, एक्शनेबल नहीं है। तो एक्शनेबल तब होगा ये जब मेरे पास समय होगा थोड़ा सा। और अभी मैं इतना पैक्ड हूँ कि मैं शायद सोने का भी चार घंटा ही सो पा रहा हूँ, तो it is not actionable in the moment. अब लोग कहेंगे यार बुरा लग रहा है, तेरा पेट निकला हुआ है, तो मोटिवेशनल स्पीकर है। मैं कहता हूँ यार दोस्तों, I know who am I and I know that I can do it. मैंने इतने सारे मेरे पास रेफरेंसेज है कि मैं जिस चीज़ को डिसाइड कर लूँगा, जिस दिन डिसाइड कर लूँगा तुरंत कर लूँगा। तो एक्शनेबल होना चाहिए। एक्शनेबल नहीं है और गोल सेट कर दिया तीन महीने में पंद्रह किलो कम करूंगा, नहीं हो पाएगा। सो एस एम ए आर यानी रियलिस्टिक भी होना चाहिए, एंड साथ ही साथ you know are का और क्या है, रिवॉर्डिंग होना चाहिए कि रियलिस्टिक भी है कि हाँ यार हम जिस फील्ड में उसी की बात कर रहे हैं, हम ऐसे नहीं कि मोटिवेशनल स्पीकर हैं और गोल लिख दिया मुकेश अंबानी बनना है, ना कोई फैक्ट्री खोली ना कोई रिफाइनरी लगाई, <laughs> कैसे होगा? तो रियलिस्टिक नहीं है। साथ में रिवॉर्डिंग भी होना चाहिए। रिवॉर्डिंग मतलब वो गोल अचीव कर दिया आपने तो साथ में जैसे मैंने गोल अचीव किया कि मर्सिडीज बेंज, तो साथ में रिवॉर्ड और भी मिल रहे हैं कि लोग प्रशंसा भी कर रहे थे, या मेरा अभी का गोल है कि मैं बारह जनवरी 2030 तक मैं पचास करोड़ लोगों को इंस्पायर करूंगा, तो वो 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 गोल अचीव होने के बाद जो ओवरऑल मेरे को रिस्पेक्ट मिलेगा, रिवॉर्ड मिलेगा, मेरे घर वालों को मिलेगा, मुझे मिलेगा, लाइफस्टाइल जो होगी वो एक्स्ट्रा रिवॉर्ड भी होने चाहिए। अदरवाइज गोल हुआ अचीव क्योंकि किसी को दिखाना है कि यार वो उसने मेरी इंसल्ट की थी, बस घर बनाना है, ठीक है घर बना लिया, लेकिन आप उस घर में खुश नहीं हो, तो वो रिवॉर्डिंग नहीं हुआ।
So S M A R T time bound होना चाहिए एंड टेंजिबल भी होना चाहिए कि आप uh, आप पूरी तरह से उसे विजुअलाइज कर पा रहे हो, अपने माइंड में उसकी पिक्चर क्रिएट कर पा रहे हो। सो, ये मेरा एक फॉर्मूला है जिससे कि गोल हमेशा अचीव होता है और सबसे लास्ट दुनिया को बता दो। लोग कहते हैं नज़र लग जाती है। मैं कहता हूँ टाटा को नहीं लगती, अंबानी को नहीं लगती, बिल गेट्स को नहीं लगती। ये लोग पहले से ही बता देते हैं हम इंडिया में सौ करोड़ खर्च करेंगे, पाँच सौ करोड़ खर्च करेंगे, नहीं कुछ लेंगे। यार हमारे पास कुछ है ही नहीं और हमें नज़र लग जाती है और इनके पास सब कुछ है, इन्हें पूरी दुनिया की नज़र नहीं लगती। इनके तो पीछे कितनी पार्टियां पड़ी हुई है। तो नज़र लगना और ये सब हमारे माइंड का फितूर है। और लगे तो लगने भी तो क्या पता क्या फ़र्क पड़ता है, एक बार कह के तो देखो क्या पता नज़र उतर जाए। <laughs>
सो ब्यूटीफुली एक्सप्लेन. मैंने कहीं एक बार बहुत अच्छी बात सुनी भी थी कि कई बार ट्रक के पीछे लिखा होता है बुरी नज़र वाले तेरा मुंह काला, लेकिन फरारी के पीछे कभी नहीं लिखा होता।
कहीं नहीं होता। <laughs>
Beautifully explain BSR ji, such a nice conversation we brewed. और ये जो आपने इतना डिटेल में बताया, ये आप अपने आप में आपके व्यक्तित्व के बारे में बताता है कि कितना डिटेल में आपने दिया है।
Thank you sir.
मुझे पता है मोस्टली ये शायद आपकी पेड क्लासेस में या आपके कोर्सेज में आप बताते होंगे, लेकिन बिल्कुल आपने इस ऑडियंस को पूरा दिल खोल करके डिटेल में बताया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नहीं, थैंक यू सर, आपने इनिशिएटिव लिया है और you know हम दो बिछड़े भाई हैं और एक ही सिटी से हैं, एक ही तरह के नाम हैं हमारे, तो भगवान करे हमारा ये एसोसिएशन बहुत सारे लोगों को फ़ायदा पहुंचाए और ये कंटिन्यू ऐसे बना रहे ताकि we can collaborate, we can inspire and we can do something better for this country.
Beautiful. So BSR ji, now we will move to the rapid fire. So अभी तक तो हमने डिटेल में बात करी, now we will fire something rapid. So <laughs> so let's move to the rapid fire.
इससे बड़ा डर लगता है sir. <laughs>
BSR ji, ready?
Yes sir.
So can you recall a moment when your self-doubt was at its highest and how you overcame it?
मैं 2017 में सेल्फ डाउट मेरा बहुत हाई था, मुझे लगा था कि मुझे रुक जाना चाहिए और मुझे सिर्फ अपनी ज़िंदगी को सिंपल चलाना चाहिए।
Lovely. So एक बुक जिसने आपकी ज़िंदगी बदली हो और क्यों?
थिंक बिग एंड किक ऐस, ये बुक मैंने पढ़ी थी रॉबर्ट, इसकी रॉबर्ट कियोसाकी नहीं, ये डोनाल्ड ट्रंप की थी। आई डोंट नो उन्होंने ये बुक का नाम चेंज कर दिया है क्या, ये अभी अमेजन पे आपको नहीं मिलेगी। ये बुक मैंने पढ़ी थी 2009 में जब मैं अपनी जॉब छोड़ने वाला था एंड uh, उस समय इस बुक ने मुझे बहुत बड़ा सोचने पे मजबूर किया। इसीलिए आई लव डोनाल्ड ट्रंप, भले उन्होंने क्या भी किया हो प्रेसिडेंट बनने के बाद या पॉलिटिक्स में आने के बाद, बट जो बड़ी सोच की ताकत उस बंदे की थी, I was influence.
Lovely. अगर आप टाइम में पीछे जा सकें तो अपने 18 ईयर ओल्ड को, सेल्फ को क्या एडवाइस देंगे?
18 ईयर ओल्ड को मैं बोलूँगा भाई बड़ा सोच, एंड बड़ी सोच की ताकत बहुत बड़ी है। Magic of thinking rich is unimaginable, क्योंकि मैं बहुत छोटा सोचता था उस समय।
Lovely. What do you think the biggest challenge faced by the current generation in terms of mental health?
I think They are not very clear about what they want to do. Distraction is there और वो सारा का सारा सोशल मीडिया वगैरह के कारण है।
Okay, if you could have one super power, what would, what would it be and why?
My superpower should be that um, I become super duper fit like Anthony Robbins, and uh, the moment that comes, I, I, I will be even much more vibrant.
Lovely. Uh, is there a question that you wish, uh, people would stop asking you?
एक सवाल कि सर मैं क्या करूँ ज़िंदगी में, सब सीखने के बाद ना पूरा प्रोग्राम अटेंड कर लेते तीन दिन का, उसके बाद बोलते सर मैं क्या करूँ। <laughs> अरे भाई जो बताया वही करना है। पूरा मैजिक ऑफ थिंकिंग रिच देख लेते, फिर बोलते सर मेरी लाइफ में ये प्रॉब्लम, मैं क्या करूँ। पूरा सोल्यूशन दिया, अट्ठाईस दिन खड़े होके गला फाड़ फाड़ के। <laughs>
So relatable this is. So what is the funniest and most unusual request आपको क्लाइंट से मिली हो?
जैसे एक रिक्वेस्ट होती है कि सर मेरे कंधे पे हाथ रख के फ़ोटो ही खिंचवाओ, या फिर सर एक काम करो ना मेरे बारे में एक वीडियो में बोल दो। अब मैं जानता नहीं हूँ पर्सन को तुरंत, लेकिन फिर भी मैं बोल देता हूँ आई रियली लव इट, क्योंकि मैं जानता हूँ कभी-कभी वो एक्सपेक्टेशन होती है लोगों की।
कोई एक ऐसी चीज़ बीएसआर के बारे में जो लोग नहीं जानते?
<laughs> आई थिंक ये दो तीन इंटरव्यूज ऐसे हो चुके हैं। मुझे लगता है कि लोग ये नहीं जानते कि मेरे को गुस्सा बहुत जल्दी आता है। ओके, एंड uh, मैं गुस्सा करता हूँ, ऐसी बात नहीं है, बट बहुत जल्दी ठंडा भी हो जाता है, जल्दी मैं समझ भी जाता हूँ कि मैंने गलती की है।
अगर आप एक किताब होते तो उसका क्या टाइटल होता?
Discover your vision,
क्या बात है। मॉर्निंग पर्सन और night owl?
morning person.
What is the first thing you do in the morning?
I get into silence and I meditate.
Mountains और beaches?
Mountains.
Uh, what is the best place you ever visited?
Uh, Gorichen Mountain. I'm a mountaineer, so I love that.
Can you share one thing that you can't live without?
Um, oxygen. <laughs>
Ah, that was witty.
I would say training. <laughs>
Are you a good dancer?
No, I am a party dancer.
Lovely. So, आप पर्सनल लाइफ में इंट्रोवर्ट है या extrovert है?
Introvert.
What is your life mantra?
जो भी करो कमाल का करो, नहीं तो मत करो।
Beautiful. कोई एक मूवी जो इसने सबसे ज़्यादा आपको इंस्पायर किया हो?
ट्रंप एंड अमेरिकन ड्रीम, मैंने पहले भी बोला, क्योंकि वो आदमी जितना बड़ा सोचता था मैंने और किसी को सोचते हुए नहीं देखा।
आपका अगर फ्रेंड आपको डिस्क्राइब कर रहा होगा तो कैसे करेगा?
वो कहेगा ये बहुत सिंसियर है, ये बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग है और ये बहुत पागल आदमी है।
<laughs> आपका फेवरेट म्यूजिक आर्टिस्ट?
म्यूज़िक तो नहीं सुनता सर मैं, बट पुराने गाने बहुत अच्छे लगते हैं। आज भी कुछ कुछ होता है कि ये सारे गाने बहुत सुनते हैं।
और लास्ट कोई तीन ऐसे मंत्र जो सफलता के लिए आप युवाओं को और हमारी ऑडियंस को दे सकें।
जो सब मैंने बताया है उनको अगर छोड़ के मैं बताऊं तो मैं कहता हूँ पहली चीज़ have no mercy on yourself, क्योंकि जब जब आपको बहुत बड़ी माउंटेन चढ़नी पड़ेगी अपनी लाइफ में, अपनी एवरेस्ट चढ़नी पड़ेगी, तो वो आपसे सब कुछ मांगेगी। जैसे कोई आदमी एवरेस्ट पे जाता है तो वो उसका ऑक्सीजन नहीं रहता है, उसकी बॉडी का एक एक कतरा मांगती है एवरेस्ट, और फिर मर भी सकता है आदमी। तो इतना पागल कि आप अपने लक्ष्य के लिए मरने को तैयार हो जाओ और अपना खून का कतरा कतरा तक लगाने को तैयार हो जाओ, तो have no mercy on yourself, that is the first thing. Second thing जो मैं कहूँ वो है बुक्स को अपना फ्रेंड बना ही लो, क्योंकि एक बुक जब हम पढ़ते हैं तो पता नहीं हमारा माइंड कितनी सारी चीज़ें नई सोच लेता है और हर लाइन पे एक नया थॉट माइंड में क्रिएट होता है। सो बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट है और बुक्स ही इंपॉर्टेंट है। वो लोग कहते हैं बुक्स की जगह ऑडियो बुक सुन लो, मुझे नहीं लगता कि वो इतनी इफेक्टिव है जितनी एक बुक। एक बुक ध्यान से आदमी ने ली और पूरी पढ़ी, मान लो 200 पेजेस, वो शायद 20 घंटे का इन्वॉल्वमेंट या 15 घंटे का या 10 घंटे का इन्वॉल्वमेंट होगा। आपने ऑडियो बुक वही चीज़ आधे घंटे में सुन ली, हो सकता है एक दो चीज़ें आपके बॉडी में अटक जाए, लेकिन मुझे लगता है books are your best friends. कम पढ़ो बट जितनी पढ़ो बहुत बढ़िया पढ़ो, शॉर्टकट मत ढूंढो लाइफ के। और तीसरी चीज़ मैं कहूँगा, आज बहुत बड़ी सुपर पावर आपके पास है, पैसा बट रहा है, आ, सोशल मीडिया, आ, इतने सारे गुरुज, इतने सारे टीचर्स, हर फील्ड के टीचर्स आपके पास अवेलेबल है। तो अब तो आपकी सफलता के लिए ज़ीरो एक्सक्यूज़ बनता है, क्योंकि इस दुनिया में ज़ीरो कंपटीशन है। 95% लोगों के पास गोल नहीं है, लक्ष्य नहीं है, और 5% जिनके पास गोल है, लक्ष्य है, वो अगर अच्छे टीचर्स के पास अच्छे समय पे चले गए और अच्छी चीज़ें उन्होंने समय पे सीख ली, अपने ऊपर इन्वेस्ट कर दिया, Self Development कर दिया, तो बहुत कुछ हो जाएगा। क्योंकि जब Self Development करता है तो आदमी दुनिया चला सकता है, और जब आदमी सिर्फ टेक्निकल स्किल सीखता है तो घर चला सकता है।
क्या बात है जी। Thank you so much BSR ji for coming और इतने deep insights, nuggets of wisdom आपने शेयर किए एंड I am sure कि ऑडियंस को आज बहुत वैल्यूएबल चीज़ें जानने को मिलेंगी। So thank you so much for coming. Thank you.
Thank you YSR sir, thank you so much. आपसे भी बहुत पॉजिटिव वाइब्रेशंस आ रही हैं and I am so glad that we could meet and इतना अच्छा डिस्कशन हुआ। Hope it reaches to as many people as possible. और दोस्तों आप भी शेयर कीजिए ऐसी चीज़ें, ना सिर्फ इसलिए कि मैं बात कर रहा हूँ, इसलिए क्योंकि ऐसे बहुत सारे पावरफुल Podcast डॉक्टर YSR आपके सामने लेके आ रहे हैं और B S R and Y S R related हैं अब, right.
<laughs> Thank you, thank you so much.
<laughs> Thank you.